खमागणी friends, welcome back to Swad aur Sehat। तो आज की जो recipe है वो मैं बनाऊंगी बिल्कुल कम तेल में और बहुत ही हेल्दी ये वाली recipe बन करके तैयार होगी। आप चाहो इसको ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हो या बच्चों के टिफ़िन में भी इसको बना सकते हो, बच्चों को बहुत पसंद आने वाली है। तो चलिए हमारी आज की recipe शुरू करते हैं। एक कप मैंने suji ली है, इसमें दो मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए प्याज ऐड किए हैं, साथ ही थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्च और मैंने देखिए लौकी ली है, उसको कद्दूकस किया है, तो लगभग एक कप मैंने कद्दूकस की हुई लौकी ली है। अब इसमें आधा छोटी चम्मच नमक डालेंगे, साथ ही आधा छोटी चम्मच काला नमक डालेंगे, एक पिंच हल्दी पाउडर और आधा छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक गिलास पानी ऐड करेंगे और अब सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और इसका हमें गाढ़ा घोल तैयार करना है। तो यहाँ पर घोल हमारा तैयार हो चुका है। बस अब इसको ढक्कन लगा करके पाँच मिनट रेस्ट के लिए छोड़ देंगे और पाँच मिनट के बाद में देखिए suji जो है हमारी वो अच्छे से भीग जाएगी और थोड़ी सी गाढ़ी भी होगी क्योंकि suji फूलती है भीगने पर। तो इसके अंदर थोड़ा सा पानी और ऐड कर लेंगे। तो मैंने थोड़ा पानी इसमें ऐड किया है और आप देख सकते हो कंसिस्टेंसी इसकी मैंने गाढ़ी ही रखी है। अब एक पैन को तेल से ग्रीस करेंगे, एक चम्मच बैटर का इस पर डालेंगे और इसको स्प्रेड कर लेंगे। ये बहुत ही फटाफट बन करके तैयार होने वाला नाश्ता है और बहुत ही टेस्टी बनता है, साथ ही हेल्दी भी है। जो सब्जियां बच्चे नहीं खाते हैं आप उनको बच्चों को इस तरीके से खिला सकते हैं। थोड़ी सी इसके ऊपर धनिया पत्ती डाल देंगे, साथ ही थोड़ी सी चिली फ्लेक्स भी मैं इसके ऊपर स्प्रिंकल कर रही हूँ। अगर आप छोटे बच्चों के लिए बना रहे हो तो चिली फ्लेक्स को आप स्किप कर सकते हैं। चम्मच की हेल्प से हल्का सा इसको प्रेस कर देंगे ताकि जो धनिया है वो अच्छे से फिक्स हो जाए हमारे नाश्ते के अंदर। और इसको लगभग एक मिनट के लिए हम एक तरफ से मीडियम आंच पर सेक लेंगे। और थोड़ा सा जब ये सिकेगा तो जो ऊपर की लेयर है वो हल्की सी ड्राई होनी शुरू हो जाती है। देखिए, तो जब ऊपर की लेयर हल्की सी ड्राई होनी शुरू हो जाए तो आप इसको पलट दें और इसको दूसरी तरफ से भी सेक लें। तो यहाँ पर ये देखिए दोनों तरफ से अच्छे से सिक चुका है। बस अब इसको प्लेट आउट कर लेंगे। और इसी तरीके से हम बाकी के जो चीले हैं वो भी तैयार कर लेंगे। तो देखिए जो बच्चे होते हैं ना वो हरी सब्जियां थोड़ा कम ही खाना पसंद करते हैं, लौकी जो होती है इस तरीके की टिंडे वगैरह। तो कोई भी सब्जी आप कद्दूकस करके इस तरीके से चीले बना सकते हैं और उनको पता भी नहीं चलेगा कि आपने टेस्ट टेस्ट में उनको सारी सब्जियां ये खिला दी हैं और उनको बहुत टेस्टी लगेगा। तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी नाश्ता है, साथ ही बहुत हेल्दी है, बहुत ही कम तेल में हमने इसको बनाया है और suji आप जानते हो वैसे भी हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है। तो ये देखिए मैंने तो सारा नाश्ता बना करके तैयार कर लिया है और आपको मैं एक तोड़ करके भी दिखाती हूँ, ये बहुत ही सॉफ्ट बन करके तैयार होता है। ये देखिए, तो बहुत ही अच्छी breakfast recipe है, इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको ये recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नई recipe के साथ इसी चैनल पे, तब तक के लिए bye, stay connected, happy cooking.